हेलो my YouTube family, आज हम बनाएँगे एक बहुत ही आसान तरीके से ट्वेल्व टाइप्स के अलग अलग पकौड़े। इस रमज़ान पर आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं इसे। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए तीन कप बेसन, दो चम्मच मैदा, चार चम्मच चावल का आटा, हाफ़ चम्मच हल्दी, हाफ़ चम्मच जीरा, हाफ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चुटकी कलौंजी, एक चुटकी अजवाइन, एक चुटकी काली मिर्च, एक चुटकी बेकिंग पाउडर, एक चुटकी हींग, हाफ़ चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट और अच्छे से मिक्स कर लेंगे इन सबको। थोड़ी थोड़ी पानी ऐड करेंगे और एक अच्छा सा स्मूथ बैटर तैयार करेंगे। देख सकते हैं गाइस, बैटर इस तरह का होने चाहिए। ये बहुत ही ज़्यादा पतला भी नहीं है और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं है। बैगन को पतले पतले स्लाइस में हमने काट लिया है। यहाँ हमने गोभी को अच्छे से पतले पतले स्लाइस में काट लिया। पम्पकिन यानी मीठा कुमड़ा, इसे भी पतले पतले हमने स्लाइस में काट लिया है। यहाँ कद्दू, इसे भी हमने पतले पतले स्लाइस में काट लिया है। आम, कच्चे आम है ये, इसे भी हमने पतले पतले स्लाइस में काट लिया। यहाँ देख सकते हैं पटल, इसे भी छीलकर हमने पतले पतले स्लाइस में काट लिया है। यहाँ पपीता, इसे भी पतले पतले स्लाइस में हमने काट लिया है। आलू, इसे भी पतले पतले स्लाइस में काट लिया। यहाँ प्याज, इसे भी हमने पतले स्लाइस में काट लिया। अंडे को दो टुकड़ा कर लिए हमने बॉयल अंडे को। यहाँ देख सकते हैं हरी मिर्च, इसे बीच से चीरा लगा देंगे और यहाँ पनीर को पतले पतले स्लाइस में काटेंगे। और इसके ऊपर नॉर्मल जो ग्रीन चटनी होती है धनिए की, इसे हमने बीच में डाला। इसके ऊपर एक और पतले स्लाइस रखेंगे पनीर का। इस तरह से सैंडविच की तरह तैयार करेंगे। बैगन को बैटर में डीप करेंगे और तेल में इस तरह से डीप फ्राई कर लेना है गोल्डन। बैगन का पकौड़ा रेडी है। अब आलू को बैटर में डीप करेंगे, इसे भी डीप फ्राई कर लेंगे तेल में। सभी सब्जियों को हमने कच्चा ही रखा है। इस तरह से देख सकते हैं गाइस, ये आलू का भी पकौड़ा रेडी है। और इस तरह से आप बनाएँगे तो बहुत ही ज़्यादा Crispy भी बनती है। यहाँ कद्दू को हमने बैटर में डीप किया और इसे भी डीप फ्राई कर रहे हैं तेल में। देख सकते हैं गाइस, कद्दू भी हो गई रेडी। यहाँ हम पम्पकिन यानी मीठा कुमड़ा, इसे भी हमने फ्राई कर लिया। यहाँ पटल को भी फ्राई कर रहे हैं। गोभी, इसे भी बैटर में डीप कर हमें डीप फ्राई करना है। यहाँ देख सकते हैं गोभी और पटल की भी पकौड़ा रेडी है। यहाँ अंडे की भी हम पकौड़ा रेडी कर रहे हैं। पपीते की, मिर्ची की। अब पनीर को भी बैटर में डीप करेंगे, इसे भी डीप फ्राई कर लेंगे।
यहाँ प्याज को भी डीप फ्राई कर लिए हम। ये कच्चे आम का पकौड़ा। देख सकते हैं गाइस, ये कितना ज़्यादा Crispy तैयार हुआ है। बारह तरह के अलग अलग पकौड़े। ये खाने में बहुत मज़े के हैं और बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। इस रमज़ान इसे ज़रूर बनाएँ।